हेलो फ्रेंड मैं डॉक्टर नीलम आपका अपने चैनल स्टडी एंड रिसर्च में स्वागत करती हूँ फ्रेंड आज मैं लेकर आई हूँ जून 2019 का पेपर और यह सीरीज 2019 है तो इसमें हम इस पेपर के जो भी ancient questions है उसको हम solve करेंगे तो चलिए देर ना करते हुए से solve करना शुरू करते हैं और ध्यान दिजेगा यह पेपर online हुआ था 2018 दिसम्बर से ही जो यूजी सी नेट के पेपर है वो online होने शुरू हुए थे एक मैं पेपर online जो हुआ था दिसम्बर में वो मैं upload कर चुकी हूँ अगर आप देखना चाहते हैं तो सीरीज 18 में उससे देख सकते हैं तो चलिए solve करते हैं कोश्चन नमबर बन बाग और साइट के सम्बंद में निम्न में से कौन सा सही नहीं है तो ध्यान दिजेगा इसमें पूछ रहा हैं कौन सा सही नहीं है तो यह राजिस्थान में इस्थित है ये तो सही बात है नमबर दो पे है इसके विशुद मद्य पाशान प्राक भान चरण के होने के संबंद में हमारे पास 5365 और 3775 इसापूर की अवधी के कारबन तित्थी है ये भी सही है और इसके तीसरे नमबर पर इसके प्रारम से ही क्रशी संबंदी चिन पाए गए है ये गलत है तो हमारा जो एंसर बनेगा वो ये वाला ही बनेगा थ्री नमबर नमबर फोर है जबू बैल भेड बकरी और सुवर का करीब 5000 इसापूर से ही पालतू पशू के रूप में पालन किया जाता था ये भी सही है तो जो इसमें पूछ रहा है क्या सही नहीं है तो वो हो जाएगा थ्री नमबर आगे चलते हैं कोश्चन नमबर टू नीचे दो कतन दिये गए हैं एक को अभी कतन ए कहा गया है दूसरे को कारण आर कहा गया है तो अभी कतन ए है अब इस समद्ध में काफी कम संदे है कि सिंदु घाटी के कतिपे पहलू दुतिय और प्रथम शताब्दी की संस्कृतियों में मिलते हैं और रीजन दे रहा है सिंदु घाटी सब्विता और वैदिक संस्कृति के बीच प्रारंभिक है हेती सब्विता के अस्तित्य को अब नहीं माना जाता है तो जो A है ये सत्य होगा ये सही है और जो R है ये भी सत्य है लेकिन हम दे सकते हैं कि इसकी व्याक्या नहीं दे रहा है तो इसमें जो answer बनेगा वो हो जाएगा टू नंबर AR दोनों सही है परन्तों इसकी सही व्याक्या नहीं दे रहा है निम्न में से कौन सा गलत है तो इसमें हमें गलत या सत्य वाक्य को पहचाना है नंबर वन है लेखन के दैन दिन कार्य बन जाने के बहुत दिनों बात तक मौखिक परंपरा के प्रति मोह बना रहा ये बात सही है पिर बृत हरी ने घोशना की थी कि समझ के पास वाक रूप होता है वाक प्रक टित जागरुकता सभी प्रकार के ज्ञान की नीव है ये भी बात सही है नमबर तरी है इस प्रकार भारतियों ने कंठस्त की अपिक्षा ग्रंतस्त को वरियता दी यह गलत है यहाँ पे हमारा option 3 नंबर हो जाएगा और 4 नंबर है नौविश अताबदी के लातीन वै या करणों का विचार आदरशक भारतिय विचारों से बिलकुल अलग था इसलिए यूरोप में विद्वान व्यक्ति वह था जो लिट्रेचर अर्थात पढ़ा लिखा लेटर्ड मैन होता था कोशन नंबर 4 निमलिखित में से किस महा जनपत से यूनानियों के खिलाफ लड़ने वाली फार्सी सेना को पुर्सों और सामगरी की आपूर्ती होती थी तो किस जनपत से होती थी तो ये होती थी गांधार से इसमें जो फर्स्ट ओप्सन है वो करेक्ट हो जाएगा इसमें भी अभिकतन और कारण का कोश्चन है अभिकतन है राष्ट वादी इतिहास लेखर ने भारतिय संस्कृति के आध्यात्मिक घटक तथा पश्चमी संस्कृति के भौतिक वादी आधार को एक आवश्यक तथा अंतर नहित अंतर के रूप में देखा और कारण दे रहा है या अंश्चता उस विचार की प्रतिक्रिया थी जिसकी या धार्नाति की धर्म भारत के पारंपरिक समाज में एक ऐसे केंद्रिय कारक था जिसने प्रगति क्यों अवरुद्ध किया तो देख सकते हैं पहला वाला भी हमारा करेक्ट ऑप्शन है करेक्ट है करेक्ट स्टेटमेंट है और दूसरा भी करेक्ट है और सही व्याक्या दे रहा है तुमारा जो एंसर इसमें बन जाएगा ए यार दोनों सही है और इसकी सही व्याक्या दे रहा है यानि वन नम्बर इसमें करेक्ट होगा कोश्चों नम्बर शिक्स धर्म शास्त्र रचनाओं के संबंद में नेमन में से कौन सा वक्त व्य सही नहीं है ध्यान दीजेगा इसमें सही नहीं है पूछ रहा है नमबर बन है इनमें चार वर्णों और सामाजिक जीवन के माप दंडों का संधर्व है ये बात सही है धमशास्त में दिया गया है नमबर टू है इसमें विबिन जातियों का संधर्व नहीं है तो ये गलत है जबकि इसमें दिया गया है तो हमारा correct option two number हो जाएगा और three number पे है इसमें देश धर्म और कुल धर्म का संदर्व है यह भी बात सही है और number four है इसमें जोर दिया जाता है कि प्रतेक व्यक्ति अपने वर्ण के धर्म का पालन करे यह भी correct है तो जो correct नहीं है incorrect है वो हो जाएगा two number इसमें विबन जातियों का संदर्व नहीं है question number seven उन इस्थलों की पहचान कीजिए जहां घोड़े होने की प्रमार नहीं मिलते हैं तो इसमें हमें जहां नहीं मिलते हैं उसकी पहचान करनी है तो गली गली गाई इसमें मिलते हैं और बुर्ज होम में खुत्ते के प्रमार मिले थे इसलिए हमारा जो option होगा वो two number होगा यहां घोड़े के नहीं मिले हैं पिराक में मिले हैं इनाम गाउं में भी मिले हैं तो क्या सकते हैं केवल बुर्ज होम ऐसी जगह है जहां घोड़े के प्रमार हमको नहीं मिले हैं यहां कुत्ते के साक्ष मिले थे question number eight नेमन में से किसको खगोल उपकरणों के सोववस्थित विवर्णवाली पहली उपलब्द भार्तिय रचना कहा जाता है तो इसमें जो पहली रचना थी वो थी ब्रम स्पुट सिधान्त मतलब थी नमबर इसमें हमारा correct होगा question number nine नेम लिखित में से किसमें रेडियो कार्बन काल निर्धारन तकनीक लागो की जाती है तो यह लागो की जाती है पुरा तत्तोव विज्यान यानि इसमें जो हो जाएगा two number हमारा correct answer होगा पुरा लेख विधा में नहीं पांडू लिपी में भी नहीं और पुरा लेख सामगरी में भी नहीं इसका correct option होगा पुरा तत्तोव विज्यान में रेडियो कार्बन काल निर्धारन तकनीक का हम जो तकनीक है उसको लागो करते हैं निमन लिखित में से कौन सा मनुस्मरति में मिश्रिच जातियों को दिये जाने वाले विभिन दर्जों के समबंध में सही नहीं है ध्यान दीजीगा इसमें भी पूछ रहे क्या सही नहीं है number बन है बन विवस्था में एक दर्जा कम की पतनी से जन में बच्चे को दूजों के भाग के रूप में सुईकृती मिलती थी तो ये बात तो सही है इसमें हम इसको सही करेंगे फिर से बोल रहा है नमबर दो पर वन दरजे के हिसाब से दो या तीन डिग्री नीचे की महिला से जन्मे बच्चे से शुद्रों में एक नया समोह निर्मित होता था ये भी सही है नमा त्री है यदि महिला का संबंदित दर्जा पुरुष के दर्जे से उचा होता था तो ऐसे विवाहित की संतानों को माता पिता के दर्जे से नीचे रखा जाता था दर्जा का मतलब यहाँ पे जाती से है तो ये भी करेक्ट है और नमा फॉर है अनुलों विवाह को प्रतिलों विवाह की अपिक्षा कहीं अधिक पवित्र कानून का उलंगन करने वाला माना जाता था ये गलत है हमारा जो ऑप्षन बनेगा वो फॉर नमबर ही बनेगा ये सही नहीं है कोच्च नमबर 11 चट्टानों और मुक्त रूप से खड़े इस्तंबों पर उतकीन लेखों के लोग प्रदर्शन की विधी भातिया शाषकों द्वारा निम्न में से गिसके द्वारा अपनाई गई संबंदित प्रिथा का अनुकरण थी तो संबंदित प्रिथा का अनुकरण थी तो इसमें बुल रहा है फिर से मैं पर देती चट्टानों और मुक्त रूप से खड़े इस्तंबों पर उतकीन लेखों के लोग प्रदर्शन की विधी भातिया शाषकों द्वारा निम्न में यसे किनके द्वारा अपनाई गई संबंदित प्रिथा का अनुकरण थी तो यह ठी आ अक्खे मनी मतलब वन नॉम्बर इसमें हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा ये हो जाएगा यूनानी नहीं होगा शक और पार्थियन ये भी नहीं होगा इसमें correct option और खे मनी हो जाएगा question number 12 निम्न में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है इसमें भी जो सुमेलित नहीं है उसे में पहचान करनी है number 1 है नागर शैली नागर मंदिर का आधार वर्गा कर होता है जिसमें प्रतेक भुजा के मद्य में अनेक प्रच्छिप होते हैं जो उसे cross रूप प्रदान करते हैं ये बात सही है फे द्रविर शैली है इस सैली की सबसे महतपूर्ण विशेशता उसके पिरामिडा कार शिखर हैं फिर नमा त्री है कश्मीरी सैली कश्मीरी सैली यह वाह विश्व के किसी भी प्रकार के प्रभाव से रहित विश्वद इस्थानिय शैली है यही गलत है और नमबर फोर होगा वासर शैली यह उत्तर और दच्छिण शैलियों का मिश्रण है यह भी सही है वासर शैली उत्तर और दच्छिण दोनों ही शैलियों का मिश्रण दरसाती है कोश्चन नमबर 13 नेमन में से कौन सा छोटे सावधिक बाजारों तरह बड़े व्यापारिक केंद्रों के बीच के इस्थानिय विनियम केंद्र को इंगित करता है तो देख लेते हैं मंडी पिका यही होगा मंडी पिका ही दिखाता है बाजारों और व्यापारिक केंद्रों के बीच की स्थानिय विनियम केंद्र मंड पिका यहां हम टिकर लेते हैं तूपे है तेव राम यह नहीं होगा नमबर त्री है गर्ण अग्राहार यह भी नहीं होगा नमबर बन ऑप्शनिस में करेक्ट है कोश्चन नमबर फोटीन भरतपुर पुरा तात्विक इस्थाल के संबंद में निम्न में से कौन सा वक्तव्य सही नहीं है इसमें भी जो स सही नहीं है उसकतन को हमें पहचानना है नमबर वन है या जिया तक्तरम में इस्तित हैं सही है नमबर टू यह राजस्थान में इस्तित है जहां से प्रवासी पक्षियों की हड्डियों के अव्शेश मिले थे अ ढयाँ भरतपुर राजस्थान सही नहीं है हमें पहचानना है एक मिनट नमबर त्री है काला विधी एक में मचली पकड़ने, शिकार करने और क्रशी के शाक्ष मिले है और काला विधी सेकेंड में लोहे और उत्तर काले, चमकदार म्रत भार के प्रियोग के साक्ष मिले हैं भरत पूर राजिस्तान में जहां तक है लेकिन आंसर की है यह थोड़ा मुझे कांफूिसन लग रहा है क्योंगी इसमें जो सही नहीं है वह एंसरकी में टू दे रहा है और वैसे यह वन नमबर होना चाहिए था अब इसको कन्फर्म करके मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए आगे चलते हैं कोशन नमबर फिफ्टीन संभावता शको द्वारा उनके राजनितिक प्रभुत्व हेतु अपनाया गिरा सांस्कृतिक नवा विचार ही था कि एक नए युग का नाम उसके नाम पर रखा गया शेल्डन पोलॉक के अनुसार या सांस्कृतिक नवाचार क्या था तो या सांस्कृतिक नवाचार ये था राजनितिक प्रयोजन हेतु संस्कृति का प्रयोग नमब फोर इसमें करेक्ट आप्शन होगा भारी बक्तर युक्त सेना नहीं होगा पार्थियन शौट ये भी नहीं होगा शराब मास और सिले हुए वस्तुन का प्रयोग नहीं होगा और जो होगा वो होगा राजनितिक प्रयोजन हेतु संस्कृतिक का प्रयोग कोश्चन नमबर 1616 एक तरफ राज दिये गया है और उसकी भोगोलिक सीमा दी गई है तो हमें इसे आपस में सुमेलित करना है आवंती आवंती हो जाएगा मद्य भारत का मालवा शेतर से सामने ही है एक नट येवल ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा उसके बाद दिया है गांधार गांधार हो जाएगा आधनिक पेशावर और रावल पिंडी जिले जिले तथा कश्मीर घाटी ये भी गांधार इसी से हो जाएगा टू नमबर से मैच हो जाएगा चेदी चेदी मद्य भारत में बुंदेल खंड का पूरी भाग ये भी सामने ही इसका ऑप्शन दिया है मतलब सी का थार्ड नमबर होगा और वज्जी नेपाल की पहाड़ी तक गंगा का उत्तरी भाग ये भी करेक्ट है ये सभी आपस में सामने सामने ही दिए गया है तो इसका ऑप्शन भाग जाएगा वन नमबर में करेक्ट एंसर है अब पूशन अमबर 17 नीचे दो कथन दिये गये हैं एक और अभी कथन एक का गया है दूसरे को कारण का गया है अभी कथन ए हैं तुर्क तर्क दिया जाता है कि आरंभिक एतिहासिक दच्छ तो एक मिनट ये गलत होगा और रिजन दे रहा है उक्तकाल के कभी अपनी भौतिक खुशाली के लिए राजा पर निर्वर होते थे ये बात सही है तो हमारा जो ऑप्शन बनेगा एक गलत और आर सही नीचे देख लेते हैं एक गलत है और आर सही है मतलब एक गलत फोर नंबर इसमें हमारा करेक्ट आंसर होगा कोशन नमबर 18 यहां भी अभिकतन और कारण दिये गया है अभिकतन एह है ऐसा माना जाता है कि अजाज शत्रू ने 493 इसापूर में अपने पिता की हत्या की उसने कोशल को अपने राज में मिला लिया जबकि वह शाशक उसका मामा था ये बात सही है तो इसको करेक्टर ले पर रिजन दे रहा है मगद के विम्बसार का पुत्र अजाज शत्रू मगद का शाशक बनने के लिए आतुर था और अन्य छेत्रों उसने होगा उसने अन्य छेत्रों को अपने राज में मिला लिया यह भी बात सही है तो इसमें जो हमारा ऑप्शन बनेगा यहार दोनों सह यह उसकी व्याक्या भी दे रहा है यानि वन नमबर से करेक्ट होगा को अश्य नंबर वन नाइन नैन्टीन इसमें इस्थान दिया गया है और काल दिया गया है इसने आपस में सुमेलित करना है तो चलिए कर लेते हैं गिल कुल मुहम्मद इनका जो समय होगा वो होगा 255 से 3885 बीसी फिर डंब सादत यह हो जाएगा वन नमबर से यह वाला आप मैच करते जाए 3370 से 2530 बीसी फिर काली बंगन का हो जाएगा इसके सामने वाला ही त्री नमबर 2980 से 1865 बीसी फिर रानी गुडाई इनका हो जाएगा सबसे लास्ट वाला सामने ही दिया है 4550 से 3165 बीसी तो इसमें जो हमारा करेक्ट ऑप्शन बनेगा वो टू नमबर हो जाएगा कोशन नमबर 20 राज शेकर के संबंद में निम्न में से कौन सा वक्तव्य सही है इसमें सही है जो उसी को पहचानना है सबसे पहले दिया है नमबर बन पे वह चोल वंश का सरवादिक शक्तिशाली शाशक था ये गलत है नमबर टू पे है वह प्रतिहार शाशक महेंद्रपाल और महीपाल का दरवारी कवी था ये सही है उसको अमटिक कर लेते हैं फिर नमबर थ्री पे दिया हुआ है वह पुराणों में उलखित साथ बाहन का पहला शाशक था गलत है और नमबर फोर है उसने संगम काल संगम संकलन के दस परितोष गीतों में से एक सिरपाट रुपतल की रचना की ये भी गलत है तो हमारा जो करेक्ट अप्शन होगा वो टू नमबर हो जाएगा कोशन गवर टॉंटीवन इसमें पुस्तक दिये गये हैं और लेखक दिये गये हैं इन्हें हमें आपस में सुमिलित करना है तो आप समिलित करते जाएए अपने कॉपी पे तो इसमें पूस्तक है वो लिखी थी का विदर्श के हो जाएंगे दंडी यानि 4 नमबर से एका 4 फिर उसके बाद अस्टाध्याई अस्टाध्याई हो जाएंगे पाड़नी यानि बी का 3rd नमबर इसके बाद हो जाएगा महाभाश्य महाभाश्य हो पतंजली यानि C का second number और तंत्र लोक का हो जाएगा लास्ट अभी नफ गुप्त यानि D का one number तो इसमें हमारा correct option हो जाएगा two number question number 22 नीचे दो कथन दिये गये हैं और उसका reason दिया गया है उसके recording हमें answer देना है अभी कथन है गुप्त काल को सांस्कृतिक विकास के छेत्र में प्राया classical युग कहा जाता है यह बात सही है और reason दे रहा है गुप्त काल के कलात्मक आदर्शों की प्रिशंशा करते हुए यह तर्प दिया जाता है कि यह एक ऐसा युग है जिसमें कलात्मक क्रिया कलापू का आश्चर जनक विकास देखने को मिलता है यह भी बात सही है लेकिन यह इसकी व्याख्या नहीं दे रहा ह कोश्चन नमबर 23 निम्न में से कौन सा मिल की हिस्ट्री ऑफ प्रिटिस इंडिया के संबंद में सही नहीं है तो जो सही नहीं है उसे हमें पहचाना है चलिए हम कथन पढ़ लेते हैं कि नंबर बन यह इसने भारतिएँ की परंप्रार पारंपारिक संस्थाओं की जड़ और पत्षपात पोक्षगामी पाया एक मिर्ट कोश्चन पिर से मैं रिपीट कर देती हूं निम्न में से कौन सा मेल के हिस्ट्री ओफ इंडिया के संबंध में सही नहीं है तो नंबर वन है इसमें इसने भारतियों की परंपरा और संस्था को जड़ और पश्च गामी पाया ये बात तो सही है फिर सकर नंबर है यह हैली बरी कॉलेज में भारतिय सिविल सिवा के ब्रिटिस अधिकारियों हे तु भारत के संबंध में एक पार्थी पुस्तक बनी ये भी बात सही है नंबर फॉर है इस पर ब्रिटिस उप्योगता वादी दर्शन का कोई असर नहीं था ये गलत है नंबर फॉर इसमें हमारा अंसर बन जाएगा कि कोशन नंबर 24 अग रहारों के संबंध में निम्न में से कौन से वक्तव्य सही है तो हमें सही वक्तव्यों को पहचानना है चलिए देख लेते हैं नंबर ए है यह एक संस्क्रिट शब्द है जिसका प्रियोग विशेश रूप से प्रतम शिताब संहीं कि देख मद में हुआ भाद सही है पर यह कैंसा सब्द धाज जो भ्यामणों को दिए जाने वाले भूमी अनुदान की एक शेड़ी का पण नाम था यह भी बात सही है फिर सामानीत तोर पर यह अनुदान स्थाई होते थे भी बाध सही है फिर दान में प्राप्तकरत को उत्त पादन संगटित करने और भूमी से राज्यस्वा अन्य संसाधन एकत्र करने का अधिकार दिया जाता था ये भी बात सही है तो देख लेते हैं नीचे ऑप्शन्स इसमें जो ऑप्शन होगा हमारा सारे ही करेक्ट है इसलिए हमारा थर्ड वाला ऑप्शन करेक्ट नगतां है तो कॉस्च्छ नंबाऄ 25 इसमें लेखक दिये गए हैं और इंसे लेक दिये ऑनिया आपस में सुमेलित करना है तो चली सुमेलित कर लेते हैं इरफान हवीव हिरफान हवीव के हो जाएंगे यह सेगन नमबर से यहां पर इमें इमें जी निंग रिवर सरस्वती और डिफेंस ओफ कॉमन सेंस बी लाल के हो जाएंगे वन नमबर से परहापस दी अर्लियस्ट प्लाउट फील्ड सो फॉर X X के वेटिज anywhere in the world यानि B के हो जाएंगे वन नमबर फिर C के हो जाएंगे RH मीडो RH मीडो के हो जाएंगे फोर नमबर से दी डेमो स्टीकेशन एंड एक्स प्लाइटेशन ओफ प्लांट्स एंड अनिमल्स इन दी ग्रेटर इंडस वाली फिर नमबर ये C के फोर और D के हो जाएंगे Morius A Fentress इनके हो जाएंगे D के थर्ड नमबर से Regional Interaction in इंडस वाली अब्सर अब्नाइजेशन अब्नाइजेशन होना चाहिए अब्नाइजेशन लिखा है चली कोई बात नहीं तो D के हो जाएंगे थर्ड नमबर से तो इसमें हमारा Correct Option देख लेते हैं कौन सा बनेगा ये हमारा Correct Option बनेगा 4 नमबर का आगे चलते हैं कोचर नमबर 26 बदामी के निकट महा कुटेश्वर स्थित मंदिर के समोह से उस मंदिर को पहचाने जिसमें गर्व ग्रह के एक भाग का कुछ महत्व है तो किसका महत्व है ये हमें पहचानना है नमबर बन है गला गननात ये तो नहीं है फिर हो जाएगा दो नमबर पर संग मेश्वर ये ही ये ही करेक्ट आप्शन होगा नानि टू नमबर और नमबर त्री दिया है हुच्छी मल्ली गुड़ी ये भी नहीं है और नमबर फोर कदा सी देश्वर मंदिर ये भी नहीं होगा तो हमारा जो करेक्ट आप्शन होगा वो होगा संग मेश्वर कोश्चन नमबर त्वांटी सैवन यदि हम अहार में निकले लोहे की बात छोड़ दें तो भारत में प्रारंभिक प्रारंभिक तौर ये तौर ही है तौर इस तर हे तूँ शभी चौदा कारवन चौदा सी तिठी करीब हजार इसा पूर अता इससे थोड़ा पहले की आती है इसका मत या मत किसका है तो ये मत बताना है ये मत था इर्फान हभीब यानि थ्री नमबर इसमें हमारा करेक्ट आप्शन होगा कौश्चन नमबर 28 निम्न में से कौन सा गलत तरीके से सुन मेले थे यानि हमें गलत वाला पहचानना है नमबर वन है आर एस सर्मा अर अर्बन डिके इन इंडिया ये सही है फिर उसके बाद है नमबर टू पे जौन्स विलियम्स तो जौन्स विलियम्स हो जाएंगे दा आर्ट ओफ गुपता इंडियन एंपायर एंड प्रोविंस ये भी सही है एल भास में दा दा वंडर दाट वाज इंडिया ये भी सही है रोमिला था पर मिथ एंड रियल्टी इस टीज इन दा फॉर्मेशन ओफ इडियन कल्चर ये वाला गलत होगा तो हमारा ओप्शन फूर नमबर इसमें हो जाएगा क्योंकि गलत पहचाना था रोमिला थापर कर ये नहीं है आगे चलते हैं कोशन नमबर ट्वटिनाइन काली बंगा जहां प्राक हडपास संस्कृति के अनेक इस्थल पाएगए नेमने में से किस चेत में इस्थित है तो ये बहुत इजी है ये इस्थित है राजस्थान में मतलब थ्री नमबर हमारा करेक्ट होगा यहाँ पर पैरा वाले कोशन आ गया है यहाँ पर जो उत्तर देने है वो हमें ये पैरा पढ़कर उसके बाद उत्तर देने है तो मैं आपके लिए पैरा पढ़ देती हूँ आप वीडियो पॉस करके भी पैरा को पढ़ सकते हैं तो दिया हुए है पूर मधिकाल के राजनितिक इतिहास में राज्यों और भूमी अनुदानों का विस्तार देखने को मिला ब्रामनों को दिये जाने वाले भूमी अनुदानों ने राजनितिक शक्ती के विधी मान्यकरण में महतपूर भूमी का निभाई और क्रशी शंबंधों पर उसका महतपूर प्रभाव पढ़ा उपमादीपों के विभिन भागों में क्रशी का विस्तार हुआ और ग्रामीर समाज अतिदिक इस्तिरिये क्रत बन गया यह शहर अवनती का काल नहीं था यह दचिन भारत को देखने से बिल्कुल इसपस्ट है कि यहां शिल्पूं शहरों व्यापार और व्यापार संगों का पर्याप्त विकास हुआ उपमादीप चीन और दचिनपूर एशिया के बीच व्यापारिक संबंधों में काफी विस्तार हुआ भक्ती पूजा धार्मिक विचार व्यावार की प्रमुख विशेश्ता थी मंदिर ना केवल पवित्र स्थल थे बलकि शहरी केंद्रों के मूल और राजनीतिक प्रतीक भी थे उन्हें पर्याप्त संरक्षर मिला जिसके कारण वे विभिन सामाजिक समोहों के क्रिया कलापों और आकांशाओं के केंद्र बिंदू बन गये संस्कृत और देशी भाषाओं में अनेक पुस्तक की रचना सहित संस्कृतिक छेत्रों में पर्याप्त विकास हुआ मंदर इस्थापतिकला और मूर्तिकला का विकास और परिश्करण हुआ विभिन छेत्रिय शाली स्पस्ट दिखाई पढ़ने लगी 600-1200 इसा के दोरान राजनितिक, सामाजिक, आर्थिक, सांस्कृतिक इस्तरों परघटनाओं ने विशिस्ट, छेत्रिय, संगठनों और प्रतिमानों में निश्चित रूप धारण किया तो चलिए इसकी कोशन्स देख लेते हैं कोशन नमबर 30, यहां इंगित पूर्व मध्यकाल का प्रारंब लगबक कब हुआ तो यहां आरंब हुआ था 600 इसा इस्वी में यह वाला फोर नमर्स में करेक्ट आप्शन होगा ब्रामनों को दिये गए भूमी अंदानों का क्या परिणाम हुआ तो देख लेते हैं नमबर वन है उन्होंने शाषको की इस्थिती को सुद्रण किया तो यह बात सही हो जाएगी वन नमबर आप्शन हो जाएगा इसमें फिर उसके बाद है इससे क्रशको का विकास हुआ क्योंकि प्राया अनुदान प्राप्त करता को खेती के तहत नई भूमी लानी परती थी यह भी सही हो जाएगा पेसके बाद नमबर त्री पे है भेद भावी भाव विहीन ग्रामीर समाज का और इस तरी करण हुआ यह भी सही है और उसके बाद नमबर फोर पे है धार्मिक इस्थिलों और व्यक्तियों को भूमी अंदान प्रदान करने की प्रता की शुरुवात 600 इसा से हुई यह गलत होगा तो इसमें जो हमारा ऑप्शन बनेगा वो हो जाएगा थ्री नमबर एक नट यह थ्री वाला इसमें जो एंसर नहीं यह थ्री ने टू नमबर जिसमें वहां टू थ्री दिया हुआ है यानि तू करेक्ट होगा तो प्रेंड यह इस वीडियो का लास्ट कोशन है इस पेपर में यहीं तक एंशिंड के कोशन है आगे मेडवेल के कोशन स्टार्ट हो रहा है तो वह मैं अगले पार्ट में आपको लेकर आओंगी मेडवेल हिस्ट्री का जब कोशन उसमें और वीडियो पसंद आता है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए सब्सक्राइब करने के बाद बैल आइकन की घंटी को जुरूर प्रस कर लीजिए ताकि जब भी मैं वीडियो अप्लोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको मोबाइल पर मिल सके इस समय थोड़ा प्र लिखकर की फॉर्स पेपर का भी आपको चाहिए तो मैं फॉर्स पेपर का भी अप्लोड करना शुरू कर दोंगे तो वीडियो यहीं समाप करती हूँ फ्रेंड्स ओके टेक कियर और बाबाई